Hello everyone, welcome to the SILICON GURUKUL. आज है 28 जनवरी 2024 एंड लाइक एवरी डे मैं हूं आपके साथ कुछ करंट अफेयर्स टॉपिक्स लेकर। ये टॉपिक कई कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो अगर आप UPSC, state PCS, SSC, railway, banking या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस सेशन के लास्ट तक बने रहिए, बिकॉज आपके लिए ये सेशन बहुत यूजफुल रहने वाला है। साथ-साथ मैं चाहूँगा कि आप नोट्स भी बनाते रहें ताकि एग्ज़ाम में आप ठीक से इसे याद रख सकें। अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि तुक्का लगाना ही है तो बहुत श्योरिटी रहेगी कि आप सही तुक्का लगाएं, क्योंकि आपके एक मेमोरी में सेव है वो। आपने सिर्फ देखा सुना नहीं है फिल्म के तरह, आपने उसे लिखा भी है। दैट्स वाई मैं चाहूँगा कि आप नोट्स भी बनाते रहें। Now the topic is about Tomahawk missile. Tomahawk missile एक अमेरिकन मिसाइल है और हाल ही में जापान ने एक डील साइन किया है अमेरिका के साथ कि जापान 400 long range Tomahawk missile America से परचेज करेगा। तो टॉपिक के डिटेल में हम जाएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे ये क्वेश्चन है। Consider the following statements regarding Tomahawk missile recently seen in the news. पहला स्टेटमेंट है it is a Russian made short range ballistic missile, और दूसरा स्टेटमेंट है it is design to fly at a low altitude making it difficult to detect on a radar. तो ये दो स्टेटमेंट आपको यहाँ दिए गए हैं। पहला तो आपको क्लियर हो गया होगा कि सही है या नहीं है। Four options are given, right answer आपको मिलेगा टॉपिक के डिटेल्ड एनालिसिस में। Now some facts about Tomahawk missile. ये एक US made long range cruise missile है and deep land attack warfare के लिए इसे यूज किया जाता है। It can be launched from a ship और सबमरीन। जब शिप से इसे लॉन्च किया जाता है ये वर्टिकली लॉन्च होता है, और जब सबमरीन से इसे लॉन्च किया जाता है तो ये हॉरिजॉन्टली टॉर्पीडो ट्यूब से लॉन्च हो सकता है। इसकी एक स्पेशलिटी है कि इसे ऐसा डिजाइन किया गया है कि ये सबसोनिक स्पीड पर एक लो एल्टीट्यूड मेंटेन करते हुए फ्लाई कर सकता है और ये रडार द्वारा डिटेक्ट किया जाना बहुत ही डिफिकल्ट है। दो रीजन है, एक तो ये लो एल्टीट्यूड पर फ्लाई करता है और ये सबसोनिक स्पीड से फ्लाई करता है। इसका यूज किया जाता है फिक्स्ड टारगेट को स्ट्राइक करने के लिए, जैसे कम्युनिकेशन सिस्टम को स्ट्राइक कराया जाता है या फिर एयर डिफेंस साइट्स को स्ट्राइक किया जाता है। ऐसे रिस्क एनवायरनमेंट जहां पर मैंड एयरक्राफ्ट का जाना बहुत मुश्किल है क्योंकि सरफेस टू एयर मिसाइल्स वहां पर चल सकते हैं, तो जो भी एयरक्राफ्ट जाएगा उसको खतरा है, वहां इस तरह का टॉमहॉक मिसाइल को यूज किया जाता है क्योंकि इसे मनूवर करना भी बहुत ईजी होता है। यहाँ बैठे-बैठे जिसे जहाँ से लॉन्च किया जाता है वहाँ से इसे मनूवर किया जा सकता है। अगर इसके प्रपल्जन की बात करें तो एक सॉलिड प्रोपेलेंट इसमें यूज होता है इसके लॉन्च फेज में। बाद में इसमें टर्बोफैन इंजन लगा हुआ है जिसमें बहुत ही कम हीट एमिट होता है, जिसके कारण ये इंफ्रारेड डिटेक्शन से भी बच जाता है and it can carry conventional और न्यूक्लियर पेलोड्स बोथ। तो इस वजह से ये जो मिसाइल है टॉमहॉक मिसाइल बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है और जापान ये 400 के नंबर में खरीद रहा है अमेरिका से।
Let's discuss another side of this deal. इस डील के कुछ और पहलू पर भी बात करते हैं। देखो, यूएस का जो अपना ट्रेड डेफिसिट है अलग-अलग कंट्री के साथ बढ़ता ही जा रहा है, क्योंकि यूएस अब उतना ज़्यादा प्रोडक्शन कर नहीं पा रहा है, क्योंकि उसके यहाँ जो लोग हैं बहुत अधिक रिच हो गए हैं, तो उतना अधिक प्रोडक्शन में वो अपना हिस्सा नहीं ले पाते हैं। इवन यूएसए अपना फैक्ट्री भी चाइना में, इंडिया में, इस तरह के कंट्रीज़ में, डेवलपिंग कंट्रीज़ में बिठाने की कोशिश करता है, वहाँ से अपना प्रोडक्शन का काम करता है। तो अमेरिका में प्रोडक्शन ठीक से हो नहीं रहा है, तो अदर कंट्रीज़ वहाँ जाकर जितना एक्सपोर्ट कर देते हैं, अमेरिका उतना एक्सपोर्ट नहीं कर पाता है। अमेरिका का इम्पोर्ट एक्सपोर्ट से बढ़ता जा रहा है और यही कारण है कि अलग-अलग कंट्रीज़ के साथ ट्रेड डेफिसिट भी बढ़ता जा रहा है। तो आप देखेंगे चाइना के साथ 362 बिलियन डॉलर, ये 2022 का डाटा है और हर साल देखो बढ़ता ही जा रहा है। तो यूएसए का चाइना के साथ 362 बिलियन डॉलर, मैक्सिको के साथ 131 बिलियन डॉलर, वियतनाम के साथ 116 बिलियन डॉलर। तो इसी तरह से देखो इंडिया के साथ माइनस थर्टी एट यानी कि थर्टी एट बिलियन डॉलर का एक ट्रेड डेफिसिट इंडिया के भी साथ है, यानी कि इंडिया वहाँ एक्सपोर्ट अधिक कर देता है, अमेरिका उतना एक्सपोर्ट इंडिया में नहीं कर पाता है। ये एक साफ-साफ इसका मतलब है। और डोनाल्ड ट्रंप के टाइम में यानी कि 2017 में इंडिया के साथ ये नंबर 22 बिलियन डॉलर था, अभी बढ़ के 38 हो गया है। तो इससे अमेरिका बहुत झुंझलाया हुआ रहता है। अब जापान के साथ देखिए यहाँ 68 बिलियन डॉलर की बात हो रही है। तो अमेरिका अदर कंट्रीज को तो कुछ नहीं कर सकता है, लेकिन जापान तो यही समझ लो कि उसका एक एलाइड स्टेट है, तो जापान का बहुत सारा कंट्रोल अमेरिका के हाथों में है। फॉर एग्जांपल जापान अपनी सिक्योरिटी खुद से मेंटेन नहीं करता है, 1952 से लेकर अब तक अमेरिका ही उसके सिक्योरिटी की पूरी जिम्मेदारी लेता है। जापान किसी भी तरह का कोई आर्म्स का मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकता है। तो इस तरह का जो एक डील हुआ था, सैन फ्रांसिस्को एग्रीमेंट हुआ था 1952 में, उसके बाद से जापान सैन्य रूप से मिलिटरीली पूरा पंगु हो चुका है। अमेरिका उसको पूरा कंट्रोल करता है मिलिटरीली, जापान की सिक्योरिटी अमेरिका के जिम्मे है। तो अमेरिका कहता है कि तुम्हारे सिक्योरिटी के लिए तुम इतने सारे टॉमहॉक मिसाइल खरीदो, और जापान के पास कोई ऑप्शन नहीं है, वो खुद से बना नहीं सकता है। 1952 का डील था, तो फाइनली जापान वो खरीदता है और अमेरिका इस तरह से अपना ट्रेड डिफिसिट का जो गुस्सा है वो जापान के साथ इस तरह से थोड़ा ठंडा करता है। अदर कंट्रीज के साथ वो कुछ नहीं कर सकता है, याद रखना। सो एक पहलू ये भी है इस डील का, और हर साल होता है ऐसा, जापान को अमेरिका कहता है चलो कुछ खरीद लो, तो जापान भी बेचारा खरीद लेता है। और जापान का भी ठीक है, क्योंकि सामने उसके चाइना है तो उसे भी कुछ आर्मामेंट चाहिए ताकि वो तैयार रहे अपने एग्जिस्टेंस को बचाए रखने के लिए। सो इस तरह का एक यहाँ सर्कमस्टांसेस बनता है, ये आपको पता रहना चाहिए। इसके अलावा बात करते हैं अगर क्वेश्चन की, जो हमने शुरू में देखा था, तो उसका राइट आंसर भी आपको मिल चुका है टॉपिक के डिस्कशन में ही। So this was the topic about Tomahawk missile. I hope you liked it.
Now the topic is about wildlife licensing rules 2024. Recently central government ने वाइल्ड लाइफ ट्रेड रूल्स 1983 को अमेंड करते हुए वाइल्ड लाइफ लाइसेंसिंग रूल्स 2024 लाया है, जिसमें कुछ सिग्निफिकेंट चेंजेज हमें देखने को मिलते हैं, जिसमें कुछ स्पेसीज के लाइसेंसिंग प्रोसेस को एक्सक्लूड कर दिया गया है। तो ये अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो जाता है अगर इन्वायरमेंट के ख्याल से आप देखें तो। टॉपिक के डिटेल डिस्कशन में हम जाएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे ये क्वेश्चन है जो यूपीएससी प्रीलिम्स 2020 में पूछा गया था। क्वेश्चन आपसे यही है कि अगर कोई स्पेसीज, कोई plant species schedule 6 of the wild life protection act 1972 के अंडर रखा गया है तो इसका क्या इम्प्लीकेशन है। पहला ऑप्शन है कि licence is required to cultivate the plant. दूसरा ऑप्शन है such a plant can not be cultivated under any circumstances, schedule 6 की बात हो रही है, ठीक है। And third option, it is a genetically modified crop plant. Fourth option, such a plant is invasive and harmful to the ecosystem. तो here are the four options. Right answer आपको मिलेगा टॉपिक के डिटेल डिस्कशन में। Now some facts about wildlife licensing rules 2024। याद रखना 1983 में सबसे पहले लाया गया था वाइल्ड लाइफ लाइसेंसिंग रूल्स, और उसके बाद इस तरह का रिवीजन पहली बार हुआ है 2024 में, जिसे 16 जनवरी 2024 से ऑपरेशनल कर दिया जाएगा। इसे समझने के लिए हमें समझना होगा कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में दो शेड्यूल्स डाले गए थे, शेड्यूल 1 एंड शेड्यूल 2। शेड्यूल 1 में वैसे वाइल्ड एनिमल्स को एनलिस्ट किया गया है जिन्हें अटमोस्ट प्रोटेक्शन की रिक्वायरमेंट है, जैसे टाइगर्स, एलिफेंट, राइनोज। आप सबको पता है कि ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं और ऐसी स्थिति में इनको ज़रूरत है कि बहुत अधिक प्रोटेक्शन मिले सरकार की तरफ से। सरकार इसके ट्रेड पर बिल्कुल ही बैन लगाए या फिर इनसे रिलेटेड किसी भी तरह का इनका हंटिंग को एकदम बैन किया जाए। तो इस तरह की बातें शेड्यूल 1 में लिखी गई है और शेड्यूल 1 में होने का मतलब ही है कि उन्हें सरकार की तरफ से बहुत अधिक प्रोटेक्शन मिला हुआ है। और उसी तरह शेड्यूल 2 में जो एनिमल्स को एनलिस्ट किया गया है वो एनिमल्स अभी इंडेंजर्ड हैं, लेकिन क्रिटिकली इंडेंजर्ड नहीं हैं। तो ये जो रूल्स लाया गया था वाइल्ड लाइफ लाइसेंसिंग रूल्स 1983, उसमें ऐसा लिखा गया था कि शेड्यूल 1 में जो भी एनिमल्स एनलिस्टेड हैं और शेड्यूल 2 के पार्ट 2 में जो भी एनिमल्स एनलिस्टेड हैं उनके ट्रेड के लिए लाइसेंस तब तक नहीं दिया जाएगा किसी भी एंटिटी को जब तक उस एंटिटी ने प्रीवियसली सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ कोई कंसल्टेशन ना कर लिया हो। That means अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ कोई कंसल्टेशन है, सेंट्रल गवर्नमेंट तैयार हो गई है, तब तो उसे ट्रेड का लाइसेंस मिल जाएगा, अदरवाइज उसे ट्रेड का लाइसेंस नहीं दिया जा सकता है। किन एनिमल्स के लिए? शेड्यूल 1 के एनिमल्स के लिए और शेड्यूल 2 के पार्ट 2 के एनिमल्स के लिए। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। ये था रूल 1983 का। इसमें अमेंडमेंट क्या किया गया है? अमेंडमेंट यही किया गया है कि इसमें पार्ट 2 ऑफ शेड्यूल 2 ये जो है इसे मिटा दिया गया है, यही समझ लो। अमेंडमेंट करके यही लिखा गया है कि no such licence shall be granted if it relates to any wild animal specified in schedule one of the act. यहाँ पर ये बात हटा दी गई है। That means अब शेड्यूल टू के पार्ट टू के एनिमल्स के ट्रेड के लिए लाइसेंस प्रोवाइड किया जा सकता है और उसके लाइसेंस के लिए अब सेंट्रल गवर्नमेंट से किसी भी तरह के प्रीवियस कंसल्टेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये अपने आप में एक कंसर्न का टॉपिक हो जाता है, क्योंकि कुछ इंडेंजर्ड एनिमल्स जैसे कुछ बर्ड्स हैं, टर्टल्स हैं, गेकोज हैं, स्नैक्स हैं, उनको एक्सक्लूड कर दिया गया एक तरह से, यानी कि इनके ट्रेड के लिए अब लाइसेंसिंग की रेस्ट्रिक्शंस बहुत कम हो गई है। सेंट्रल गवर्नमेंट से कंसल्टेशन की कोई ज़रूरत नहीं है, लाइसेंसिंग का प्रोसेस अब इजी हो गया, यानी कि इनका ट्रेड हो सकता है। और इन रेस्ट्रिक्शंस को हटाने के पीछे गवर्नमेंट का अपना कोई रैशनल या कोई भी क्लैरिटी इस नोटिफिकेशन में प्रोवाइड नहीं की गई है। Now status of wild life trade. India एक बायोडाइवर्स कंट्री है। वर्ल्ड में जितने भी वाइल्ड लाइफ स्पीसीज अब तक में जाने गए हैं उनमें से 6.5% केवल इंडिया में है। वर्ल्ड के टोटल मैमल्स में से 7.6% स्पीसीज इंडिया में है। वर्ल्ड के टोटल बर्ड्स में से 12.6% स्पीसीज इंडिया में है। लेकिन यहाँ एक दुख की बात भी यह है कि वर्ल्ड के टॉप 20 कंट्रीज जहाँ वाइल्ड लाइफ ट्रैफिकिंग होता है उसमें से एक इंडिया भी है, और वर्ल्ड के टॉप 10 कंट्रीज जहाँ वाइल्ड लाइफ ट्रैफिकिंग एयरवे के द्वारा होता है उसमें भी इंडिया इंक्लूडेड है। तो ये इंडिया के लिए बहुत ही बुरी बात है। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ रिपोर्ट 2020 के अनुसार United Nations Office on Drugs and Crimes ने 1999 से लेकर 2018 तक में 6000 different species of flora and fauna को सीज किया है globally. In India wild life trade includes diverse products including mongoose hair, snake skins, rhino के हॉर्न्स, टाइगर एंड लियोपार्ड के पंजे यानी क्लॉज, बोन्स, स्किन्स, विस्कर्स, ये सब टाइगर और लियोपार्ड के ट्रेड होते हैं। एलिफेंट के टस्क, डियर के antlers, turtle shells, medicinal plants, timber and caged birds such as parakeets, mynas, munias etc. तो इन सब का ट्रेड ग्लोबली होता है। और एयरवे की बात करें तो टॉप 10 कंट्रीज में इंडिया इंक्लूडेड है। 1972 में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट लाया गया था, जो वाइल्ड एनिमल्स और प्लांट्स के वेरियस स्पीसीज के प्रोटेक्शन के लिए एक लीगल फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है। 1972 में जब इस एक्ट को लाया गया था तो उसमें टोटल 6 शेड्यूल्स डाले गए थे, जिसमें प्लांट्स और एनिमल्स को एनलिस्ट किया गया था। उन्हें varying degree of protection and monitoring दिया गया था। ये प्रोविजन किया गया था कि गवर्नमेंट शेड्यूल के अकॉर्डिंग उनको प्रोटेक्शन देगी, उनका मॉनिटरिंग करेगी। अगर शेड्यूल 1 में कोई एनिमल है तो उसके सबसे अधिक प्रोटेक्शन, शेड्यूल 2 में कोई एनिमल है तो उसे थोड़ा कम प्रोटेक्शन। तो इस तरह से 6 शेड्यूल्स थे टोटल।
तो wild life protection amendment act 2022 लाया गया था, जिसमें पहले जो टोटल सिक्स शेड्यूल्स थे उनको घटाकर, उनको रिड्यूस कर टोटल फोर शेड्यूल्स अब कर दिया गया है। तो फोर शेड्यूल्स कौन-कौन है? तो शेड्यूल वन में वैसे एनिमल स्पेसीज को एनलिस्ट किया गया है जो हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन अभी इंजॉय करते हैं। शेड्यूल टू में वैसे एनिमल स्पेसीज हैं जिनको लेसर डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन दिया गया है। शेड्यूल थ्री में प्रोटेक्टेड प्लांट स्पेसीज हैं। शेड्यूल फोर में शेड्यूल्ड स्पेसिमेंट्स अंडर साइट्स, यानी कि convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. तो शेड्यूल फोर में ऐसे शेड्यूल्ड स्पेसिमेंट्स को रखे गए हैं। तो याद रखना ये अमेंडमेंट 2022 में किया गया था और क्वेश्चन पूछा गया था 2020 में। तो 2020 का क्वेश्चन था कि शेड्यूल सिक्स में कोई प्लांट है तो उसका क्या इम्प्लीकेशन है। तो उसका इम्प्लीकेशन यही था कि उस प्लांट के कल्टीवेशन के लिए आपको गवर्नमेंट से लाइसेंस लेना होगा। तो ये था ये topic. I hope you like it. Now the topic is about world's largest deep sea coral reef. Recently USA के अटलांटिक कोस्ट के साइड और you can see eastern coast के साइड दुनिया की सबसे बड़ी डीप सी कोरल रीफ को थ्री डी मैपिंग किया गया है, जो फ्लोरिडा से साउथ कैरोलिना के बीच एक्सटेंड करता है। इसकी लेंथ की बात करें तो टोटल 500 किलोमीटर का लेंथ है और इसकी विड्थ है 68 माइल्स, that is 110 kilometre. याद रखना ये मैक्सिमम की बात हो रही है, यानी मैक्सिमम लेंथ, और कहीं-कहीं जो मैक्सिमम विड्थ हो रही है वो कहा जा रहा है कि 110 किलोमीटर तक की विड्थ है इसकी। जैसे ही मैंने वर्ल्ड्स लार्जेस्ट कोरल रीफ कहा, आपको तुरंत ग्रेट बैरियर रीफ की याद आई होगी, जो कि आप बिल्कुल सही हैं। ग्रेट बैरियर रीफ जो है वो 2300 किलोमीटर का है, ये बिल्कुल सच बात है। और ये अमेरिका के पास हाल ही में थ्री डी मैपिंग जिसकी हुई है वो मात्र 500 किलोमीटर का है। फिर भी मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो अमेरिका के पास अभी थ्री डी मैपिंग हुई है ये world's largest deep sea coral reef है। क्यों ऐसा कह रहा हूँ? क्योंकि ग्रेट बैरियर रीफ जो है वो एक शैलो वाटर रीफ है, okay, shallow water coral reef है। और ये अमेरिका के पास अभी हाल ही में फ्लोरिडा और साउथ कैरोलिना के बीच में जो मैपिंग हुई है वो actually deep sea coral reef है। तो आपको पता होना चाहिए डीप सी कोरल रीफ अलग है और शैलो वाटर कोरल रीफ अलग है। इस मैपिंग से यह भी पता चलता है कि इन कोरल रीफ्स का डेप्थ 200 मीटर से 1000 मीटर तक वैरी करता है, जो अपने आप में मैटर ऑफ सरप्राइज है, क्योंकि ये कोरल रीफ्स कुछ ऐसे एरियाज में भी पाए गए हैं जहां सनलाइट का रीच बिल्कुल भी नहीं है, वहां तक सनलाइट नहीं पहुंच रहा है, फिर भी वो वहां ग्रो कर रहे हैं। तो इसके ऊपर रिसर्च होगा आने वाले समय में। टॉपिक के और डिटेल डिस्कशन से पहले यूपीएससी प्रीलिम्स 2018 का एक क्वेश्चन है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। पहला स्टेटमेंट है most of the world's coral reefs are in tropical waters. दूसरा स्टेटमेंट है more than one third of the world's coral reefs are in located in the territories of Australia, Indonesia and Philippines. And the third statement, coral reefs host far more number of animals phyla than those hosted by tropical rainforest.
So these are three statements and here are four options. Right answer आपको मिलेगा टॉपिक के डिटेल डिस्कशन में। तो कोरल रीफ्स होते क्या हैं? तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि कोरल क्या होता है। तो coral actually large under water structures होते हैं, ये बहुत बड़े-बड़े होते हैं। रीफ्स का मतलब आप सबको पता है कि जो समुद्र के नीचे एकदम सी के बॉटम में, सी के एकदम, अगर सी लेवल यहाँ है तो उसका कहीं ना कहीं ज़मीन होगा, वाटर तो इतना दूर फ्लो कर रहा है, नीचे कहीं ना कहीं ज़मीन होगा, इस पर जो एक हार्ड स्ट्रक्चर होता है उसी को कहा जाता है रीफ। और ये रीफ रॉक का भी हो सकता है, ये रीफ अलग-अलग तरीके का हो सकता है। लेकिन अगर कोई रीफ इस तरह का है जो कि कोरल्स के कारण है, हो सकता है अंदर में कहीं ना कहीं उसमें रॉक भी रहा हो, उसके ऊपर कोरल्स ने अपना एक कॉलोनी बसा लिया है, बहुत ही लार्ज स्ट्रक्चर बना लिया है, तो वैसे पूरे स्ट्रक्चर को हम कहते हैं कोरल रीफ। अगर कहीं सिर्फ रॉक है और उस पर अगर कोरल्स नहीं डेवलप हो पाए, कोरल एक लिविंग थिंग है, सबसे पहले तो ये जान लो कोरल एक लिविंग थिंग होता है। अगर रॉक है उसके ऊपर कोरल्स नहीं डेवलप हो, हो पाए हैं, उस पर कोरल का एग्जिस्टेंस नहीं है, तो वो सिर्फ रीफ कहलाएगा। लेकिन अगर कहीं छोटा सा रॉक था लेकिन उसके ऊपर कोरल्स ने अपना कॉलोनी बना लिया है और बढ़ते ही जा रहा है दिनों दिन, उसकी हाइट बढ़ते ही जा रही है, तो that is called coral reef. तो ये तो पहले क्लियर हो गया कि कोरल रीफ होता क्या है। तो लार्ज अंडर वाटर स्ट्रक्चर्स ये इन्वर्टेब्रेट्स होते हैं। आपको पता होना चाहिए वर्टेब्रेट्स जैसे ह्यूमंस है, कुछ एनिमल्स हैं, तो वो वर्टेब्रेट्स हैं, लेकिन ये कोरल्स इन्वर्टेब्रेट्स होते हैं, ठीक है। वर्टेब्रा कॉलम इनमें नहीं होता है ऑब्वियसली। कोरल को इंडिविजुअली पॉलिप कहा जाता है। अगर एक कोरल है तो उसको पॉलिप भी कहा जाता है, और पूरे के पूरे पॉलिप के एक कॉलोनी को हम लोग कोरल कहते हैं। ऐसा कहा जाता है कि वर्ल्ड के मैक्सिमम लोगों ने कभी कोरल रीफ्स नहीं देखा और ना ही कभी लाइफ में देख पाएंगे, क्योंकि बहुत रेयर लोग होते हैं जो इतना डीप डाइविंग कर जाकर रियल में कोरल रीफ्स को देख पाते हैं। सो पिक्चर से ही हमें यहाँ समझना होगा, ये जो आप देख रहे हैं ये कोरल रीफ्स हैं। आप सब जानते हैं लिविंग थिंग्स को फाइव किंगडम में बांटा गया है, Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. और एनिमिलिया किंगडम के बहुत सारे फाइलम हैं, उसी में से एक फाइलम है निडारिया, और निडेरिया का सब फाइलम है एंथोजोआ। और एंथोजोआ के अंदर जो कोरल होते हैं ना, वो एक बहुत बड़ी फैमिली है। इसके अंदर बहुत सारे जेनस हैं, बहुत सारे स्पीसीज हैं, उस पर तो अभी रिसर्च चल ही रहा है। तो आपको पता होना चाहिए इस तरह का एक स्ट्रक्चर है। प्रीलिम्स के लिए हो सकता है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाए, या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि कोरल किस फाइलम से बिलोंग करता है। तो निडेरिया आपको याद रखना है, एंथोजोआ भी याद रखें तो और अच्छी बात है। और एंथोजोआ के दो यहाँ क्लास हैं, एनिमोन एंड कोरल। तो ये एक सिंपल सा डायग्राम था। इसके अलावा देखो कोरल जो होता है ये सिम्बायोसिस पर जीता है, अकेले इसमें जीने जैसा कुछ है नहीं।
एक्चुअली है तो लिविंग थिंग्स, लेकिन ये ना तो फोटोसिंथेसिस कर सकता है, ना ही अपना खाना खुद बना सकता है, और ना ही ऐसा कुछ है कि कहीं और जाकर के किसी का शिकार कर ले और खा ले, वैसा भी कोई इसके पास स्कोप नहीं है। तो ये क्या करता है, अपने पॉलिप्स के ऊपर ये जो टेंटिकल्स हैं इसके, टेंटिकल्स विथ निमेटोसिस्ट्स, तो ये निमेटोसिस्ट्स में यहाँ रहने के लिए जगह देता है एक एल्गी को। उस एल्गी का नाम है जूजेंथले। तो ये सिम्बायोटिक एल्गी होता है। ये एल्गी देखो एक्चुअली होता क्या है, समुद्र के जल में, सी वाटर में ये एल्गी को एक हैबिटेट चाहिए, हर किसी को एक हैबिटेट चाहिए। तो ये जो है ये पॉलिप या कोरल, ये इसे घर देता है, रहने के लिए जगह देता है। तो सिम्बायोटिक रिलेशन क्या है, तो पॉलिप एल्गी को रहने के लिए जगह दे दिया, एल्गी बदले में फोटोसिंथेसिस करके खाना बनाएगा और वो खाना खुद भी खाएगा और कुछ खाना ये पॉलिप को भी देगा खाने के लिए। तो ये माउथ होते हुए अपना खाना लेता है, ये टेंटिकल्स के जरिए खाना इसके मुंह में आता है, मुंह से फिर गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी में जाता है और यहाँ खाना इसका पचता है और ये जिंदा रहता है। लेकिन साथ-साथ जो सी वाटर में कहीं से भी कैल्शियम कार्बोनेट इसे मिलता है वो उसे भी जमा कर कर अपना स्केलेटन बनाता है और धीरे-धीरे ऊपर की ओर उठता है। ऊपर की ओर जाना क्यों ज़रूरी है इसे? क्योंकि जितना ऊपर जाएगा सनलाइट के उतना नज़दीक ये जाएगा। इसे भी पता है, इस पॉलिप को भी पता है कि ये जो हमारा एल्गी है जूजेंथले, इसे फोटोसिंथेसिस के लिए सनलाइट की ज़रूरत होती है। तो जितना हाइट पर ये जाएंगे उतना ही अधिक सनलाइट के करीब जाएंगे, इसलिए ये ऊपर की ओर टॉयल करते हैं और इस तरह से एक रीफ का यहाँ क्रिएशन हो जाता है समुद्र के अंदर। तो ये पूरा एक प्रोसेस होता है, इसमें आपको ये पता रहना चाहिए। और साथ-साथ आपको यह भी पता रहना चाहिए कि ये बहुत ठंडे इलाके में नहीं हो सकता है। ये अगर आप सोचेंगे कि आर्कटिक के पास कोरल रीफ मिल जाए, नहीं मिलेगा। इसे ट्रॉपिकल जोन में ही अधिकांश पाया जाता है, because यहाँ का वाटर उतना कोल्ड नहीं होता है और सैलिनिटी भी यहाँ कम होती है। तो याद रखना, इसे सैलिनिटी भी कम चाहिए और टेम्परेचर भी कम चाहिए, तभी जाकर कोरल रीफ्स आ पाएंगे। इसके अलावा वाटर में मूवमेंट भी उतना अधिक नहीं होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि कभी-कभी कहीं सुनामी आता है तो कुछ इस तरह का न्यूज़ भी आता है कि इतने सारे कोरल रीफ्स को नुकसान हुआ। तो सैलिनिटी नहीं चाहिए, एसिडिटी नहीं चाहिए, उसके बाद टेम्परेचर हाई या लो नहीं चाहिए। हाई हो तो ठीक है, सनलाइट आएगा तो ऑब्वियसली टेम्परेचर तो हाई हो ही जाएगा, लेकिन टेम्परेचर लो नहीं चाहिए। तो इतने सारे इसके रिक्वायरमेंट होते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ ऑस्ट्रेलिया के पास, तो इसका एक डिस्ट्रीब्यूशन मैप यहाँ आप देख लें कि ऑस्ट्रेलिया में करीब 16.1% वर्ल्ड का टोटल कोरल रीफ ऑस्ट्रेलिया के चारों ओर पाया जाता है। इसके अलावा ईस्ट एशिया में, यानी ये जो इंडोनेशिया और यहाँ थाईलैंड वगैरह जो एरिया है, तो यहाँ पर टोटल शेयर है 30.1 परसेंट, यानी कि वर्ल्ड का वन थर्ड सिर्फ यहाँ पाया जाता है इंडोनेशिया के पास। और कैरिबियन में टोटल 10.2 परसेंट है इस जगह पर। और पैसिफिक ओशियन के कुछ आइलैंड्स के पास इसका शेयर है 26.7 परसेंट। आप देख सकते हैं कि शैलो वाटर में ये अधिक पाया जाता है। यहाँ हालांकि पाया गया है जो साउथ कैरोलिना और फ्लोरिडा के बीच में पाया गया है अभी, जिसकी बारे में बात हो रही है, जिसके लिए ये टॉपिक है, तो वो डीप वाटर में पाया गया है। लेकिन हो सकता है वहाँ पर जो वो रॉक रहा हो, वो जो रिफ रहा हो, वो बहुत बड़ा रहा हो, उसके ऊपर हुआ हो ये। लेकिन डीप वाटर में जनरली ये नहीं पाया जाता है because इसको सनलाइट चाहिए, तो सनलाइट तो डीप वाटर तक जा नहीं पाता है। That's why इस तरह का एक डिस्ट्रीब्यूशन पूरे वर्ल्ड में आपको देखने को मिलता है। I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। In this chart you can see shallow water coral और डीप वाटर कोरल में कुछ डिफरेंस बताए गए हैं कुछ स्पेसिफिकेशंस के बेसिस पर। फॉर एग्जांपल अपीयरेंस, तो शैलो वाटर कोरल जो होते हैं वो ब्राउन एंड ग्रीन दिखते हैं, जबकि डीप वाटर कोरल वाइट दिखते हैं। शैलो वाटर कोरल में बहुत अधिक डाइवर्सिटी होती है, लेकिन डीप वाटर कोरल में लो डाइवर्सिटी होती है। फूड की बात करें तो shallow water coral rely on photosynthesis algae, जबकि deep water coral feed on small plankton और अवेलेबल ऑर्गेनिक मटेरियल जो वहाँ तक पहुँच पाता है उसी पर वो फीड ऑन होता है। एल्गी से यहाँ सिम्बायोटिक रिलेशन कम देखने को मिलता है। हैबिटेट्स की बात करें तो provides to sponges, crabs etc, इनको रहने के लिए एक जगह भी दे देता है ये शैलो वाटर कोरल, क्योंकि ये एक स्ट्रक्चर होता है, हार्ड स्ट्रक्चर होता है, पत्थर के जैसा हो जाता है। कैल्शियम कार्बोनेट का जो स्ट्रक्चर होता है इसका स्केलेटन बहुत ही हार्ड हो जाता है। और जो डीप वाटर कोरल है ना, वो शार्क, स्वॉर्ड फिश, ऑक्टोपस, इनको रहने के लिए जगह प्रोवाइड करता है। Type of structure rock like, और दूसरा यहाँ groves in the form of feathers, trees etc. तो चैलेंजेज क्या हैं? तो दोनों को क्लाइमेट चेंज से बहुत अधिक खतरा है। Distribution from oil and gas drilling से भी इनको बहुत अधिक हार्म पहुंचता है और ये इनके लिए एक कंसर्न है, तो उसे हम अभी देखेंगे। कोरल ब्लीचिंग कहा जाता है उसे। और ग्रेट बैरियर रीफ के बारे में अगर बात करें तो इसे 1981 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया गया था। ये लार्जेस्ट कोरल रीफ है, शैलो वाटर कोरल रीफ में ये लार्जेस्ट इन द वर्ल्ड है। Endures mass coral bleaching. And corals in India present in the area of Gulf of Kutch, Gulf of Mannar, Andaman and Nicobar Islands, Lakshadweep Islands and Malwan. Coral reefs human के लिए बहुत सिग्निफिकेंट है। ये सी कोस्ट लाइन को स्टॉर्म्स और इरोजन से सेव करते हैं। आपको पता होना चाहिए कि कभी भी स्टॉर्म आता है या सुनामी आता है तो ये कोरल रीफ्स शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम करते हैं, यानी कि इन पर सबसे अधिक इफेक्ट आता है तो जाकर के सी कोस्ट लाइन पर आता है। यानी कि हमारा बहुत सारा प्रॉब्लम ये झेल लेते हैं, ये जॉब प्रोवाइड करते हैं, अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हैं रिक्रिएशन का। आप चाहें तो वहाँ स्कूबा डाइविंग कर सकते हैं जाकर। फूड मेडिसिन प्रोवाइड किया जाता है इन कोरल रीफ्स के द्वारा। अगर थ्रेट्स की बात करें तो टेम्परेचर, इस बारे में पहले भी बात हुई है। सेडिमेंट डिपोजिशन, देखो, अक्सर हम कहते हैं कि जो हमारा रिवर वाटर होता है ना, रिवर वाटर अगर फ्लड में बहुत अधिक अपने साथ मिट्टी लेकर गया, अपने साथ बहुत अधिक सेडिमेंट लेकर गया, तो जैसे ही ये सी में जाकर ड्रेन होता है तो सी में इतना अधिक सेडिमेंट डिपोजिशन कर देता है कि ये कोरल रीफ्स को बहुत प्रॉब्लम कर देते हैं। सैलिनिटी बढ़ जाती है उससे, जैसे ही मिट्टी जाएगा उसमें मिलेगा सी वाटर में तो सैलिनिटी बढ़ जाएगी, तो कोरल रीफ्स में कुछ उसमें इरोजन आ सकता है, कोरल रीफ ख़राब हो सकते हैं, पीएच वैल्यू बढ़ जाता है उससे, तो ये सब प्रॉब्लम है। एंथ्रोपोजेनिक प्रॉब्लम भी है, जैसे माइनिंग, सी माइनिंग होती है, अभी ऑयल माइन किया जाता है सी के अंडर जाकर के, बॉटम फिशिंग, टूरिज्म, पॉल्यूशन, तो ये सब थ्रेट्स हैं कोरल रीफ्स को। इसके अलावा coral bleaching, corals under stress expel algae, जब कोरल स्ट्रेस में आ जाते हैं, जब सेडिमेंटेशन हो जाता है, पीएच वैल्यू बढ़ जाता है, तो ये एल्गी को वहाँ से एक्सपेल कर देते हैं, दस टर्निंग वाइट, जिसको कहा जाता है ब्लीच हो गया उसका, तो इसी को कहा जाता है कोरल ब्लीचिंग। तो याद रखना, कोरल ब्लीचिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कोरल्स कुछ प्रेशर के कारण, कुछ स्ट्रेस के कारण एल्गी को अपने आप से अलग कर देते हैं और इसी को कहा जाता है कोरल ब्लीचिंग। और ऐसा करते ही कोरल्स वाइट कलर के हो जाते हैं। Bleached corals not dead but more risk of starvation disease. तो एक बार अगर ये एल्गी को अपने आप से हटा दिए, ऑब्वियसली कुछ दिनों के बाद इनकी डेथ होगी, तो तुरंत तो डेथ नहीं होती है, लेकिन स्टारवेशन हो जाता है, भूख इन्हें बहुत अधिक लगती है, उसके बाद डिजीज होने लगते हैं, और फाइनली अगर फिर से एल्गी यहाँ नहीं आया तो ये फिर एक दिन डाई आउट हो जाएंगे। कोरल्स के प्रोटेक्शन के लिए नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर कई सारे इनिशिएटिव्स लिए गए हैं। एक टेक्नोलॉजी के बारे में आपको पता होना चाहिए, क्रायोमेश। ये एक ऐसा टेक्नोलॉजी है जिस पर माइनस वन नाइन्टी सिक्स डिग्री सेल्सियस पर कुछ कोरल लार्वे को स्टोर किया जाता है और इसे फिर वाइल्ड में छोड़ दिया जाता है। यहाँ वाइल्ड का मतलब है वो शैलो वाटर या फिर, अ, deep water, deep sea water, जहाँ कोरल्स डेवलप हो सकते हैं, जहाँ वो रह सकते हैं, जहाँ उनका हैबिटेट है। बायोरॉक डेवलप किया गया है आर्टिफिशियली, जहाँ कोरल्स रैपिडली ग्रो कर सकते हैं। कुछ ग्लोबल अलायंस भी बनाए गए हैं, जैसे international coral reef initiative, the global coral reef R and D accelerator platform. इसके अलावा इंडियन इनिशिएटिव है नेशनल कोस्टल मिशन प्रोग्राम। अब आइए क्वेश्चन पर जो हमने आपको शुरू में पूछा था, तो यहाँ ऑल थ्री स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि most of the world's coral reef are in tropical waters, obviously true. More than one third of the world's coral reef are located in the territories of Australia, Indonesia and Philippines. Obviously मैंने पिक्चर में आपको दिखाया है, केवल इंडोनेशिया में थर्टी परसेंट है और ऑस्ट्रेलिया में सिक्सटीन परसेंट है, फिलीपींस में भी कुछ उसी तरह का परसेंटेज है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि मोर देन हाफ हो जाता है यहाँ पर, तो यहाँ तो वन थर्ड ही बोला गया था। इसके अलावा coral reefs host the more number of animal phyla than those hosted by tropical rain forest. तो ये भी बात आपको पता रहनी चाहिए कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में जितने सारे स्पीसीज होते हैं उससे अधिक एनिमल फाइला ये कोरल रीफ्स अपने अंदर शेल्टर देते हैं। तो ये ऑल थ्री स्टेटमेंट्स ट्रू है। I hope you like the topic. Now the topic is about INSAT three D S. Recently ISRO ने ये अनाउंस किया है कि INSAT three D S satellite से रिलेटेड जितने भी की टेस्ट होने थे वे सारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब इसे श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश के स्पेस पोर्ट में शिफ्ट किया जाएगा और वहाँ एक फाइनल रिव्यू के बाद लॉन्च कर दिया जाएगा। इसरो की तरफ से ये इन्फॉर्मेशन भी आया कि पहले इसे जनवरी में लॉन्च करने के लिए प्लान किया गया था, लेकिन अब इसे फरवरी में लॉन्च किया जाएगा। सो टॉपिक के डिटेल में हम जाएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे ये क्वेश्चन है, consider the following statements regarding the INSAT three D S satellite. पहला स्टेटमेंट है it is developed by the ISRO and the India Meteorological Department I M D. और दूसरा स्टेटमेंट है it is part of a series of climate observatory satellite. तो four options are given here. Right answer आपको मिलेगा टॉपिक के डिस्कशन में। Now some information about INSAT three D S. Actually ये एक कोलैबोरेटिव एफर्ट है between ISRO and the India Meteorological Department. यहाँ क्लाइमेट ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट्स के सीरीज का ये एक पार्ट है। Actually three dedicated earth observation satellites भेजे जाने हैं, जिसमें से दो पहले से ऑर्बिट में हैं, INSAT three D and INSAT three D R already in orbit, और ये तीसरा इनसैट थ्री डी एस भेजा जाएगा। इसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा। और कहा जाता है कि इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के जो भी अभी फोरकास्टिंग हो रहे हैं, चाहे वो वेदर को लेकर के हो, चाहे स्टॉर्म को लेकर के हो, तो उसमें कुछ इंप्रूवमेंट आएगी। It will be launched by using geosynchronous launch vehicle G S L V F fourteen या मैक टू भी कहा जाता है इसे। तो इनसैट थ्री डी एस को जी एस एल वी फोर्टीन के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। G S L V fourteen या G S L V mark two, it is a more advanced rocket utilising liquid propellant. तो आपको पता होना चाहिए कि रॉकेट के लॉन्च में थ्री स्टेजेज होते हैं और उन थ्री स्टेजेज में कुछ रॉकेट सॉलिड प्रोपेलेंट का भी यूज करते हैं या सॉलिड लिक्विड मिक्स का भी यूज करते हैं, लेकिन G S L V fourteen all three stages में लिक्विड प्रोपेलेंट्स का ही यूज करता है। इसमें क्रायोजेनिक इंजन लगा हुआ है, तो ये अपने आप में बहुत ही कॉम्प्लेक्स इंजीनियरिंग चैलेंज होता है, लेकिन साथ-साथ ये एक higher lift off weight capacity भी प्रोवाइड करता है। आपको पता होना चाहिए इनसैट थ्री डी एस जो है वो करीब ट्वेंटी थ्री हंड्रेड के जी का है, तो इतना भारी सैटेलाइट को लेकर वहाँ जाना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है, तो इसलिए इस बाहुबली रॉकेट को चुना गया है। अब सीधे चलते हैं इसरो के ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां इनसैट थ्री डी एस से रिलेटेड कुछ ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किए गए हैं। The satellite is designed for enhanced meteorological observations, monitoring of land and ocean surfaces, weather forecasting, disaster warning, state of the art payloads, जहां six channel imager, nineteen channel sounder meteorology payloads, communication payload, data relay transponder, D R T and satellite aided search and rescue, S A S and R transponder. तो इस तरह से इतने सारे इसके स्पेसिफिकेशंस हैं।
और भी कुछ डिटेल्स आपको यहाँ दिए गए हैं। ये एक एक्सक्लूसिव मेट्रोलॉजिकल सैटेलाइट है, realised by ISRO with the primary objective to provide continuity of services in the existing in orbit INSAT 3D and 3DR satellites. So that was the topic related to INSAT 3DS and question का आंसर भी आपको यहाँ मिल चुका है टॉपिक के डिस्कशन में ही। Now the topic is about Bharat Ratna. Recently on 23rd January 2024, Karpoori Thakur, a prominent Gandhian socialist leader and former Bihar Chief Minister, इनको भारत रत्न पोस्थुमसली अवार्ड किया गया। टॉपिक के डिटेल में हम जाएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे ये क्वेश्चन है, with reference to Bharat Ratna award consider the following statements. पहला स्टेटमेंट है highest civilian award instituted in the year 1954। Second statement, Lal Bahadur Shastri was the first individual to be honoured with the award posthumously. And third statement, it carries a monetary grant of 25 lakh rupees. Here are the four options. Right answer आपको मिलेगा टॉपिक के डिटेल डिस्कशन में। कर्पूरी ठाकुर एक प्रोमिनेंट गांधीयन सोशलिस्ट लीडर थे एंड टू टाइम्स वो बिहार के चीफ मिनिस्टर भी रहे। उनका जन्म हुआ था 24 जनवरी 1924 में समस्तीपुर डिस्ट्रिक्ट के पितौंझिया गांव में, जिसे अब कर्पूरी ग्राम भी कहा जाता है। He belong to the Nai community and Mahatma Gandhi और सत्यनारायण सिन्हा से वो बहुत इन्फ्लुएंस्ड थे। एज ए स्टूडेंट एक्टिविस्ट उन्होंने सबसे पहले ए I S F join किया था, all India student federation. Graduation की पढ़ाई उन्होंने बीच में छोड़कर क्विट इंडिया मूवमेंट में खुद को ज्वाइन कर लिया था। And for his participation in the Indian independence movement उन्होंने 26 महीने जेल में भी बिताया था। After India gained independence, Karpoori Thakur as a teacher work करते हैं अपने ही गांव के एक स्कूल में, और इसके बाद फिर वो बिहार विधानसभा के विधायक बन जाते हैं 1952 में, और 1952 से लेकर 1988 तक वो विधायक ही रहते हैं। बीच में एक दो बार वो एमपी बनते हैं, लेकिन वो पूरी तरह से विधायक के रूप में जीतते चले आते हैं। Thakur was votary of Hindi language. उन्होंने जब एजुकेशन मिनिस्टर वो बने तो उन्होंने क्या किया कि बिहार के मैट्रिकुलेशन करिकुलम से इंग्लिश को एज ए कंपलसरी सब्जेक्ट हटा दिया। यानी कि इंग्लिश में आप जितना भी नंबर लाएं आपके मार्कशीट में लिखा रहेगा, लेकिन वो टोटल मार्क्स में ऐड नहीं होगा। वो आज भी होता है, मैंने भी इसी तरह से यहाँ पास किया है। देखो होता क्या है, यहाँ मैक्सिमम स्टूडेंट्स गांव के हैं, अभी भी यहाँ रूरल एरिया बहुत अधिक है। तो नाइनटीन सेवेंटीज़ में क्या हाल रहा होगा आप सबको पता है। तो उस समय बहुत सारे स्टूडेंट्स पढ़ते ही नहीं थे, क्योंकि इंग्लिश को पढ़ना बड़ा मुश्किल होता था, क्योंकि टीचर नहीं थे। जब पढ़े लिखे लोग ही अधिक नहीं है तो टीचर कहाँ से मिलेंगे। तो इंग्लिश पढ़ना बहुत मुश्किल था और उसमें पास नहीं कर पाते थे। सिर्फ इंग्लिश की झंझट के कारण लोग पढ़ते ही नहीं थे और समझ लो कि इलिटरेट रह जाते थे। तो इलिटरेट रहने से बेहतर है कि इंग्लिश ना जानते हुए हम लिटरेट हो जाएं, कम से कम पहले लिटरेट तो हों, फिर इंग्लिश जान जाएंगे। ये था कर्पूरी ठाकुर का विजन और उन्होंने इंग्लिश को एज ए कंपलसरी सब्जेक्ट हटा दिया। आप मार्क्स लाइए, आपको किसी ने रोका नहीं है। मेरे भी वही 82 मार्क्स रहे हैं इंग्लिश में, तो वो अलग से लिखा हुआ है, वो टोटल मार्क्स में नहीं जुड़ा था। दिसंबर 1970 में वो बिहार के 11th chief minister बनते हैं और जून 1971 तक काम करते हैं और इसके बाद जून 1977 में बिहार के चीफ मिनिस्टर बनते हैं और अप्रैल 1979 तक काम करते हैं and thus he serve two terms as the chief minister of Bihar. He was popularly known as Jannayak. उनको जननायक कहा जाता था क्योंकि वो गरीबों के मसीहा माने जाते थे। 1978 में कर्पूरी ठाकुर ने एक रिजर्वेशन मॉडल इंट्रोड्यूस किया था बिहार में, जिसमें OBC, most backward classes, MBCs and economically backward classes, even जो अपर कास्ट थे उनको भी 3% रिजर्वेशन। तो इस तरह से एक रिजर्वेशन मॉडल उन्होंने बिहार में लागू किया था और इसी के कारण उनको याद किया जाता है, उनकी एक लेगेसी है और यही कारण भी रहा कि उनको भारत रत्न से अवार्ड किया गया है posthumously. Now some facts about Bharat Ratna. Bharat Ratna India का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जिसे इंस्टीट्यूट किया गया था सेकेंड जनवरी 1954 के दिन and award is conferred in recognition of exceptional service performance of the highest order for mankind. इसमें हमेशा याद रखना किसी भी तरह का डिस्टिंक्शन नहीं किया जाता है, चाहे वो रेस, ऑक्यूपेशन, पोजीशन या जेंडर, किसी भी तरह का कोई डिस्क्रिमिनेशन, डिस्टिंक्शन नहीं किया जाता है। कोई भी पर्सन जिसने एक्सेप्शनल सर्विस परफॉर्मेंस दिखाया है फॉर the Mankind, उसे भारत रत्न दिया जाता है। ऐसा माना जाता था कि ये सिर्फ इंडियन बोर्न सिटीजन को ही दिया जाता था, लेकिन बाद में फिर मदर टेरेसा, जिसे कि नेचुरलाइज्ड सिटीजन ऑफ इंडिया माना जाता है, इन्हें 1980 में भारत रत्न दिया गया and two non Indians, Pakistani national Khan Abdul Ghaffar Khan को इन्हें 1987 में भारत रत्न दिया गया था and former South African president Nelson Mandela को 1990 में भारत रत्न दिया गया। ये आपको एकदम से पता रहना चाहिए। एलिजिबिलिटी के बारे में बात हो गई है कि कोई भी तरह का डिस्टिंक्शन यहाँ नहीं होता है। कोई भी पर्सन जिसने एक्सेप्शनल सर्विस अपना दिया है मैनकाइंड के लिए, उसे भारत रत्न दिया जाता है और इंडिया ने अब तक कुछ फॉरेन लोगों को भी भारत रत्न दिया है। इसके अलावा आपको ये पता रहना चाहिए कि जब 1954 में इसे इंस्टीट्यूट किया गया था तो वहाँ पोस्थुमस अवार्ड्स का कोई प्रोविज़न नहीं था, बट इन 1955 एक अमेंडमेंट किया जाता है और ये प्रोविज़न इसमें ऐड किया जाता है कि मरणोपरांत भी किसी इंडिविजुअल को भारत रत्न से सम्मानित किया जा सके। Former prime minister Lal Bahadur Shastri ऐसे पहले व्यक्ति बनते हैं जिन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया। बात करें अगर भारत रत्न के अवार्डी की, तो यहाँ सिलेक्शन की फुल पावर प्राइम मिनिस्टर के पास होती है। प्राइम मिनिस्टर जिसे चाहें उसके नाम को प्रेसिडेंट के पास रिकमेंड कर सकते हैं for Bharat Ratna. There is no formal recommendation necessary for this process और number of annual awards is restricted to maximum of 3।
एक वर्ष में तीन लोगों को भारत रत्न दिया जा सकता है मैक्सिमम, उससे अधिक लोगों को नहीं दिया जा सकता है। On the conferment of this Bharat Ratna, जो भी रेसिपेंट होते हैं या अवार्डी होते हैं उन्हें एक सनद यानी सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाता है with the signature of president and a peepal leaf shaped medallion मिलता है। ये पिक्चर में आप यहाँ देख सकते हैं। और यहाँ किसी भी तरह का मॉनेटरी ग्रांट नहीं होता है एसोसिएटेड, यानी कि जीरो रुपीज़ दिए जाते हैं। ये अपने आप में हाईएस्ट ऑनर है। यहाँ किसी भी तरह का पैसा इससे जुड़ा हुआ नहीं है, कोई भी अमाउंट जुड़ा हुआ इससे नहीं है। याद करें अगर तो पद्म भूषण, पद्म विभूषण, पद्मश्री, वहाँ कुछ मॉनेटरी ग्रांट एसोसिएटेड होता है, लेकिन भारत रत्न में किसी भी तरह का मॉनेटरी ग्रांट एसोसिएटेड नहीं होता है। और आर्टिकल 18(1 आपसे यह भी कहता है कि किसी भी तरह का अवार्ड आपको मिलता है तो आप उसे अपने टाइटल के रूप में यूज नहीं कर सकते हैं, प्रीफिक्स या सफिक्स नहीं लगा सकते हैं अपने नाम के आगे। हाँ, आप अपना बायोडाटा या फिर लेटर हेड लिखें, विज-, विजिटिंग कार्ड लिखें, वहाँ आप लिख सकते हैं उस तरह का कुछ, लेकिन आप किसी फॉर्म भरते समय आप लिखेंगे कि भारत रत्न कर्पूरी ठाकुर, ऐसा नहीं लिख सकते हैं आप, ये नहीं हो सकता है। तो इस तरह की यहाँ प्रोविज़न किए गए हैं। अब आइए क्वेश्चन पर बात करते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ किसी भी तरह का कोई मॉनेटरी असिस्टेंस नहीं था, तो ये 25 लाख रुपीज़ वाला जो ये ऑप्शन है, स्टेटमेंट है, ये गलत हो जाता है। इसके अलावा जो दो स्टेटमेंट थे वो बिल्कुल सही हैं। I hope you like the topic.